आज मैं आपको पाँच ऐसे पॉइंट देने वाला हूँ वर्गो साइन के बारे में, जिससे आप किसी को भी बहुत बेहतरीन प्रेडिक्शन कर सकते हैं। तो welcome guys, welcome to my channel. मैं हूँ Shivam Solanki और आज अपन बात करते हैं वर्गो की। तो थोड़ा सा वर्गो के बारे में जान लेते हैं। वर्गो जो होता है काल पुरुष की कुंडली के अंदर छठे भाव में आता है, तो इस कारण से इससे सारी नेगेटिव चीज़ें जुड़ी हुई हैं, मोस्ट ऑफ द नेगेटिव चीज़ें जुड़ी हुई हैं। जैसे कोर्ट केसेस हो गए, डिवोर्स हो गया, झगड़ा हो गया, लोन्स हो गए, इस तरीके की जो माइल्ड नेगेटिविटी होती है, डिसीजेज हो गई, बीमारियां हो गई, डेली लाइफ की प्रॉब्लम्स हो गई, ये सब होता है। एट्थ हाउस इससे सीवियर प्रॉब्लम्स होती हैं। Sixth house is the normal kind of problems which everybody face in daily life. और इसे बोला जाता है प्रारब्ध कर्म का भाव। बोलते हैं कि इसके जो कर्म होते हैं सिक्स्थ हाउस के, वर्गों के, वो आप चेंज नहीं कर सकते, वो प्रारब्ध हैं और उनको आपको चुकाना ही है। तो आइए अपन देखते हैं इन सबको कैसे अपन एक प्रिडिक्शन में इस्तेमाल कर सकते हैं और कैसे सामने वाले व्यक्ति की ज़िंदगी के बारे में और अच्छे से जान सकते हैं। तो शुरू करते हैं पहले पॉइंट से, जो कि है वर्गों का सबसे प्रोमिनेंट ट्रेट, जो वर, हर एक वर्गों के अंदर आपको बहुत बहुत ज़्यादा साफ दिखाई देता है, वो है क्रिटिसिज्म। क्रिटिक्स होते हैं ये वर्गों वाले। ये अपना जो आइडियोलॉजी होता है उसके हिसाब से सामने वाले को क्रिटिसाइज़ करते हैं, उसको या तो नापसंद करते हैं, अच्छे के लिए क्रिटिसाइज़ भी कर सकता है जो कि क्रिटिस क्रिटिक्स होते हैं, और बुरे के लिए तो बहुत सारे लोग देखते ही हैं अपन जो बिना बात के क्रिटिसाइज़ करते रहते हैं किसी भी चीज़ को। तो ये एक क्वालिटी है। फॉर एग्जाम्पल वर्गो किसी का थर्ड हाउस में आया, जैसे ये हुआ cancer असेंडेंट, तो ये जो cancer असेंडेंट वाला व्यक्ति है, ये अगर इसका वर्गो बहुत प्रोमिनेंट है या फिर मरकरी का वो चल रहा है, तो उस दौरान ये हो सकता है सोशल मीडिया पे, दैट इज़ थर्ड हाउस, ये वहाँ पे कुछ ना कुछ क्रिटिसिज्म करे, क्रिटिसाइज़ करे। अगर इसका काइंड ऑफ टेंथ लॉर्ड अगर उससे रिलेटेड है तो हो सकता है इसका काम ही ये हो, इसके काम में हो सकता है ये टीचर हो, लेकिन टीचर का भी काम क्या होता है, बच्चे की गलतियों को देख के उसे uh, सिखाना, समझाना। So that is also a form of criticism, a form of judging someone. आप किसी को जज कर रहे हो ना, तभी तो आप उसको सिखा पाओगे। तो टीचर के अंदर भी ये गुण होता है, लेकिन वो उसे पॉजिटिव वे में यूज़ करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर ये आपका आ रहा है फिफ्थ हाउस में, तो हो सकता है ये ये व्यक्ति अपने बच्चे को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करता हो, हो सकता है ये दूसरों के बच्चे को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करता हो, किसी की क्रिएटिविटी को क्रिटिसाइज़ करता हो, या फिर हो सकता है फिफ्थ हाउस होता है आपका थ्रोन भी होता है फिफ्थ हाउस, फिफ्थ हाउस होता है leo राशि, सन का राशि, तो हो सकता है ये किसी की पावर, किसी की अथॉरिटी को क्रिटिसाइज़ करता हो। तो इस तरीके से आपको क्रिटिसिज्म वाला जो पॉइंट है।
ये virgo से बहुत जुड़ा हुआ है। फॉर एग्जांपल अगर आपका इसके अंदर जो ख़राब ख़राब planets होते हैं, या फिर हो सकता है किसी का लॉर्ड बोल दें अपन, जैसे सैटर्न आ रहा है सेवेंथ लॉर्ड बन के यहाँ पे virgo के साइन के अंदर, तो हो सकता है आप आपकी वाइफ का बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म करते हो या फिर आपकी वाइफ आपका करती हो, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। तो इस तरीके से अपने को क्रिटिसिज्म वाला पॉइंट यूज़ करना है। अब अपन आते हैं सेकंड पॉइंट पे। ये एक बहुत ही यूनिक चीज़ है virgo के अंदर, जो बोलते हैं कि प्रारब्ध कर्म वाली जो बात है जिसे आप चेंज नहीं कर सकते, वो प्रॉब्लम्स कई बार ऐसी होती हैं कि हम कुछ भी कर लें वो चेंज नहीं होती हैं, हमें उनसे गुजरना ही है। इस कारण से सेकंड पॉइंट मैंने इंक्लूड किया है अनस्पीकेबल प्रॉब्लम्स। ऐसी बातें जो आप मतलब virgo वाले व्यक्ति को, virgo वाले साइन में ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जो आप किसी से बोल नहीं सकते, और बोलते भी हैं तो उसका कोई मतलब नहीं है क्योंकि वो बोलने से, बात करने से सॉल्व नहीं होंगी। For example if you have Virgo in the ninth house, तो आपके पैर में, आपके थाइज में या जॉइंट्स के वहाँ पे कुछ दर्द हो रहा है, आप ज़्यादा चल लेते हैं दर्द हो रहा है, आपने सब चेक करवा लिया लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दर्द भी हो रहा है, कोई ठीक भी नहीं हो रहा है। हो सकता है टेंथ हाउस में आपके घुटनों में हो रहा है, इस प्रकार की चीज़ें होती है व्यक्ति के साथ में। हो सकता है थर्ड हाउस में हो तो आपके हाथ में या गर्दन में हो रहा हो दर्द। तो इस तरीके की चीज़ें virgo के साथ में होती हैं। For example Virgo, let's say Cancer ascendant ही लेते हैं, virgo थर्ड हाउस में हो तो ये लोगों का पेपर वर्क जो होता है, थर्ड हाउस वाला जो चीज़ होता है, इनके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो होते हैं, सोशल मीडिया जो होती है, कुछ ना कुछ लगा रहता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मार्स virgo में है थर्ड हाउस में, तो इस व्यक्ति का फ़ोन, इस व्यक्ति का लैपटॉप या कुछ ना कुछ टूटा हुआ रहेगा, वो हमेशा टूट जाता होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर virgo फोर्थ हाउस के अंदर है तो इस व्यक्ति की गाड़ी में कुछ ना कुछ दिक्कत हमेशा रहती ही होगी। ये पूरी गाड़ी भी सर्विसिंग करा लेगा फिर भी इसको दिक्कत रहेगी गाड़ी के अंदर कुछ ना कुछ। या फिर ये भी हो सकता है कि ये दिक्कतों को ही देखता है, उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करता है, उसे क्रिटिसाइज़ करता है। तो ये जो प्रॉब्लम वाला पॉइंट है ये virgo में बहुत ज़्यादा कॉमन है। अब अपन आते हैं थर्ड पॉइंट पे जो कि है सर्विस। virgo एक नौकर को डिनोट करता है। आपके जो नौकर होते हैं, आपके अंडर जो काम करने वाले लोग होते हैं, उन्हें आप सिक्स्थ हाउस से देखते हैं virgo साइन से। तो virgo एक सर्विस को डिनोट करता है, किसी को सर्विस देना या किसी से सर्विस लेना, दोनों चीज़ें। तो ये बहुत बेहतरीन प्रेडिक्शन बनता है इसका कि जहाँ पे भी आपका virgo है वहाँ पे आपको अगर उस एरिया से रिलेटेड आपको कोई दिक्कतें हैं तो आपको उसके अंदर दूसरे लोगों की हेल्प लेनी चाहिए, मतलब दूसरे लोगों की सर्विस इस्तेमाल करनी चाहिए ताकि आपका काम ठीक से बने। और उससे कोई दूसरी प्रॉब्लम है, फॉर एग्जांपल अगर फोर्थ हाउस में है virgo तो आपके गाड़ी में भी प्रॉब्लम हो सकती है, और सिमिलरली आपका फोर्थ हाउस ख़राब है तो आपके घर में भी हो सकती है, आपकी मम्मी को भी हो सकती है, आपके मेंटल पीस को भी हो सकती है। तो गाड़ी की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप किसी की सर्विस लें और उससे बाकी सारी प्रॉब्लम को किस तरीके से ठीक किया जाए, वो ऐसा है कि आप सर्विस दें, आप दूसरी चीज़ों में अपनी सर्विस किसी को दे भी सही। फॉर एग्जांपल अगर कोई इमोशनली वेल नहीं है तो आप उसको सर्विस दें, तो आपका जो सिक्स फोर्थ हाउस का virgo है वो आपको इमोशनली इतना ट्रबल नहीं करेगा। तो ये एक रेमेडी है, सर्विस लेना है और सर्विस देना भी है। अब अपन आते हैं फोर्थ पॉइंट के ऊपर, जो कि है रूटीन। virgo को सिक्स्थ हाउस के अंदर जो भी चीज़ें होती हैं वो रूटीन से काम करती हैं। सिक्स्थ हाउस के अंदर ऑर्गन्स आपके जो आते हैं वो आते हैं लोअर एब्डोमेन, जो आपके डाइजेस्टिव ऑर्गन्स हैं। इन सब का एक रूटीन होता है। आपने ऑब्वियसली सबको पता है, अगर आप खाना टाइम से नहीं खाएंगे, अगर आप उठेंगे वगैरह सही से नहीं टाइम पे, तो आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो अफेक्ट होता है। लेकिन जब आप बहुत ही परफेक्ट रूटीन में सारा काम करते हैं तो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम परफेक्टली काम करता है, मतलब आपका virgo परफेक्टली काम करता है। तो जहाँ पे भी virgo है वहाँ पे अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप वहाँ की चीज़ों को रूटीन में लाना शुरू करें। फॉर एग्जाम्पल अगर virgo let's say first house में है तो आप अपनी बॉडी का रूटीनली आपको केयर करना है। For example my sister has Virgo in the first house, Virgo lagna. Initially उनका हेल्थ ख़राब था, लेकिन फिर धीरे धीरे जैसे जैसे उनको बड़ी हुई तो उनको समझ में आने लगा और वो रूटीनली अपनी बॉडी पे काम करती हैं, अब उनका हेल्थ अच्छा है। ये होता है virgo असेंडेंट्स लोगों का बचपन में हेल्थ ख़राब होता है और जैसे जैसे वो बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे उनका हेल्थ अच्छा होने लगता है। तो सिमिलरली हर एक चीज़ में आपको रूटीन होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर आपका सैटर्न virgo में आएगा तो आपको अपने काम में एक रूटीन फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप नहीं करोगे तो आपका काम ठीक से नहीं चलेगा। वैसे ही अगर आपका कोई और लॉर्ड अगर virgo में आएगा, फॉर एग्जांपल आपका थर्ड लॉर्ड virgo में आएगा, तो हो सकता है आपको अपने राइटिंग और कम्युनिकेशन के जो चीज़ें हैं, आपके जो पेपर वर्क्स हैं, उसमें आपको रूटीन फॉलो करना चाहिए। हो सकता है आप पेपर फाइलिंग वगैरह में डेट मिस कर जाते हैं, उस वजह से आपको दिक्कत होती होगी बाद में। तो वो दिक्कत होती ही इसलिए है क्योंकि वो आपको रूटीन में लाना चाहता है। virgo का एनर्जी आपको रूटीन में लाना चाहता है।
तो ये था फोर्थ पॉइंट, रूटीन। वहाँ पे रूटीन फॉलो करें और एक रूटीन से रिलेटेड प्रेडिक्शन करें। अब अपन आते हैं फिफ्थ पॉइंट के ऊपर, जो कि है द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिसीज़। मैंने जानबूझ के मोस्ट इम्पॉर्टेंट को लास्ट में रखा है। तो जैसा कि अपन ने बात करी थी, virgo होता है डिसीज़। सिक्स्थ हाउस से अपन देखते हैं डिसीजेस। तो जहाँ पे भी virgo है और उससे जो जो भी planets एसोसिएटेड हैं उनसे रिलेटेड आपको डिसीज़ हो सकती है। फॉर एग्जांपल, अगर आपका virgo सेकंड हाउस में है, आपने सुना होगा जो leo असेंडेंट्स होते हैं या leo मून होते हैं उनको दांतों में प्रॉब्लम होती है। आप देखना, अपने आसपास नोटिस करो क्यों होती है, क्योंकि उनके सेकंड हाउस में virgo आता है और वो उनको दांतों की प्रॉब्लम देता है। अगर आपका virgo फिफ्थ हाउस में है तो आपको स्टमक से रिलेटेड, डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। ये इस प्रकार की प्रॉब्लम होती है कि ये आपको डेली होती है। एट्थ हाउस की प्रॉब्लम ऐसी होती है, डिसीज़ ऐसी होती है कि वो आपको बिल्कुल पंगु कर देती है, आपको बिल्कुल धक्का दे देती है भयंकर वाला। लेकिन सिक्स्थ हाउस की प्रॉब्लम्स, virgo की प्रॉब्लम्स चल रही हैं, चल रही हैं, रोज़ रोज़ आपकी बॉडी झेल रही है उसको, डाइजेशन ठीक से नहीं हो रहा है तो भी आपकी ज़िंदगी तो चल ही रही है। लेकिन एट्थ हाउस का एक्सीडेंट अगर हो जाएगा तो आपकी ज़िंदगी रुक जाएगी नॉर्मल वाली। तो इस तरीके से होता है। अगर आपका Virgo let's say twelfth house में है तो आपको स्लीपिंग के इश्यूज़ हो सकते हैं, आपको नींद टूट टूटती हो, नींद ठीक से नहीं आती हो, गहरी नींद नहीं आती हो, इस तरीके की प्रॉब्लम्स virgo देता है। और इसमें जो भी planets हों, फॉर एग्जांपल अगर आपका मार्स है तो आपको ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम दे सकता है, अगर सैटर्न है तो वो आपको लेग्स से रिलेटेड प्रॉब्लम दे सकता है, अगर वीनस है तो वो आपको आपके प्राइवेट पार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम दे सकता है। इस तरीके से आपको डिसीज़ प्रिडिक्ट करनी है और एक स्मॉल प्रिडिक्शन बताना है और सामने वाले व्यक्ति को स्टन करना है। बिकॉज ये जो प्रेडिक्शंस हैं ये बेसिक से ही निकल के आते हैं, कोई बहुत बड़ा टेक्निक नहीं लगाना होता है इन सब में। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपन मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जो मैं बनाऊंगा libra राशि के ऊपर।